नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे Khoon ki baarish। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को पंद्रह पेज तक कवर कर लिया है। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। अपने मासूम भतीजों की अर्थियों को कंधा देते हुए भी मुझे उस गुड़िया की मनहूसियत का विचार नहीं आया था। इसके कुछ ही दिन बाद रतन भैया मेरी दोनों भाभियों के साथ ट्रैक्टर पर अपनी ससुराल जा रहे थे। एक मोड़ पर, ओह, लेकिन वो स्टेयरिंग पर नियंत्रण खो बैठे। आई, ई, धड़ाम, आई, आह, हाय। तीनों में से एक भी जीवित नहीं बचा था। इस घटना के बाद मैं बिल्कुल टूट चुका था। एक सुबह गांव का जमींदार मेरे पास आया और उसने मुझे कुछ कागजात दिखाए। तुम्हारे भाइयों ने अपनी ज़मीन और ये मकान मेरे पास गिरवी रखकर एक बड़ी रकम उठाई थी। अब वो दोनों तो रहे नहीं। या तो तुम मेरा कर्जा चुका दो या फिर ज़मीन और मकान का कब्जा मुझे दे दो। कर्ज चुकाने के लिए मेरे पास रकम तो थी नहीं और अब गांव में मेरा कोई रह भी नहीं गया था, इसलिए मैंने ज़मीन और मकान ज़मींदार के हवाले करने का फैसला कर लिया। लेकिन उसी रात जब मैं सो रहा था, धड़ धड़ धड़, ओह, कोई खिड़की पर है। मैंने उठकर खिड़की खोला। अरे यहाँ तो कोई भी नहीं है। तभी <laughs> कैसे हो उत्तम सिंह? तो तुम? हाँ, मैं तुम्हारी बर्बादी का तमाशा देखने आया हूँ। याद है मैंने कहा था मोरना जिसके पास रहेगी वो बर्बाद हो जाएगा। म-, म-, मोरना? हाँ उत्तम सिंह, जब तक वो तुम्हारे पास रहेगी तुम्हारी मुसीबतें खत्म नहीं होंगी। उसे वापस पहुँचा दो, इसी में तुम्हारी भलाई है। ये कह भिक्षु अचानक गायब हो गया था। ओह, चला गया। तब पहली बार मुझे महसूस किया कि वो गुड़िया वाकई में मनहूस थी। ये सब कुछ इसी गुड़िया के कारण हुआ है। अब मैं इसे अपने पास नहीं रखूँगा। कल ही शहर जाकर इसे किसी के हाथ बेच दूंगा। अगले दिन मकान और ज़मीन ज़मींदार को सौंपकर मैं शहर चला गया और सीधा एक जौहरी की दुकान पर पहुंचा। ओह, ये तुम्हारे पास कहाँ से आई? कहीं से भी आई हो, तुम इसे खरीद रहे हो या नहीं? मैं चोरी का माल नहीं खरीदता, भाग जाओ यहाँ से। ये चोरी की नहीं है भाई, मैं मेरी अपनी है। मैं आजकल मुसीबत में हूँ, इसलिए इसे बेचना चाहता हूँ। और उस जौहरी ने मेरी मजबूरी का पूरा पूरा लाभ उठाया। अच्छा ठीक है, मैं इसे खरीद लेता हूँ, लेकिन पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं दूंगा। पचास हज़ार? उस हालत में मेरे लिए पचास हज़ार भी बहुत थे और उस मनहूस गुड़िया से पीछा भी छूट रहा था, इसलिए मैं राजी हो गया। उसी रात जब वो जौहरी दुकान से अपने घर लौट रहा था, आज बहुत बढ़िया चीज़ हाथ लगी है। असली हीरो की वो गुड़िया लाखों रुपए की बिकेगी। कल से ही उसके लिए ग्राहक की तलाश करता हूँ।
तभी, ओह, ये कौन है? चर। तो अपनी मौत खरीद कर ले जा रहा है मूर्ख, वो गुड़िया तेरी बर्बादी के कारण बन जाएगी। जा, उसे उत्तम सिंह को वापस कर दे। क्या बक रहे हो? कौन हो तुम? मैं सिंघाल का सेवक हूँ, उसकी प्रेमिका मोरना इस वक्त तेरे पास है, इसलिए तुझे चेतना, चेताने आया हूँ कि तू नष्ट हो जाएगा। अगर बर्बादी से बचना चाहता है तो हीरो की वो गुड़िया उत्तम सिंह को लौटा दे। मगर जौहरी ने भिक्षु की बात पर ध्यान नहीं दिया और गाड़ी आगे बढ़ा दी। पागल है साला, मगर इसे कैसे पता चला कि मैंने कोई गुड़िया खरीदी है? मेरी बात मान ले मूर्ख। और उसी रात जब जौहरी अपनी स्टडी में बैठा कुछ हिसाब किताब लगा रहा था, ठप टप, ओह ओह, ये खून कहाँ से आया? तभी आई सरला वो बेडरूम में पहुंचा। स्वामी मुझे बचाओ, हे भगवान, ये क्या हुआ सरला? मुझे बचा लो स्वामी, पता नहीं ये खून क्यों निकल रहा है। तभी कमरे में एक स्वर गूंजा, ये खून नहीं सिंघाल, ये खून नहीं सिंघाल के आंसू हैं। वो मोरना की जुदाई से दुखी होकर खून के आंसू रो रहा है। ओह, ये कौन बोल रहा है स्वामी? अभी भी समय है, मेरी बात मान लो जौहरी, गुड़िया उत्तम सिंह को वापस कराओ। ओह, तुम तो वही हो। भिक्षु के प्रकट हो, होते ही सरला के हाथों से बहने वाला खून थम गया था। स्वामी, मैं ठीक हो गई। सिंघाल ने तुम्हें एक अवसर दिया है जौहरी, सुबह तक तुमने गुड़िया उत्तम सिंह को वापस ना की तो ये खून फिर से बहने लगेगा और फिर मौत, सिर्फ मौत। न, न, नहीं, मैं वो गुड़िया वापस कर दूंगा। तो जाओ, अभी जाकर उस गुड़िया को वापस कर आओ। उत्तम सिंह को ब-, उत्तम सिंह का पता मैं तुम्हें बताता हूँ। मैं एक होटल में ठहरा हुआ था। आधी रात के समय जौहरी वहाँ आ पहुँचा और गुड़िया मेरे बेड पर फेंक दी। संभालो इस खूनी गुड़िया को और मेरी रकम वापस करो। उसने मुझे अपने साथ घटी सभी घटनाएं भी सुनाई थी। बस तभी से ये मनहूस गुड़िया मेरे पास है। मेरी समझ में नहीं आता कि, कि इसका क्या करूं। इससे पीछा छुड़ाने के लिए मैंने कई बार इसे गटर में फेंका, समुद्र में डाला, लेकिन हर रात ये अपने आप मेरे पास पहुंच जाती है और अधेड़ उम्र में ही मैं बूढ़ा हो गया हूँ। किशोर लाल को इस कहानी पर विश्वास नहीं आया था। उत्तम सिंह को दीवाना सम-, समझते हुए उसने उस कीमती गुड़िया को हासिल करने का मन बना लिया। सुनो बाबा, अगर तुम इस गुड़िया से इतने ही परेशान हो तो इसे मुझे दे दो। मेरी कहानी सुनने के बाद भी तुम इस मनहूस गुड़िया को ले जाना चाहते हो? हाँ बाबा, और मैं तुम्हें इसकी कीमत भी दूंगा। मेरे पास इस वक्त जितनी भी रकम है सब तुम ले लो। ठीक है। किशोर लाल ने अपनी जेब खाली कर दी और गुड़िया लेकर रवाना हो गया। वो बूढ़ा सचमुच पागल था। कहीं से उसने, कहीं से उसके हाथ ये गुड़िया लग गई होगी और दीवानेपन में उसने इसे मनहूस समझ लिया है और।
खैर, जो भी है, अब ये गुड़िया मेरी है, मैं इसे बेचकर तगड़ा धन कमाऊंगा। तभी तुम बहुत बड़े मूर्ख हो किशोरलाल। हैं? कौन हो तुम? तुमने मुझे नहीं पहचाना। मैं दुर्भाग्य के देवता सिंघाल का सेवक हूँ। उत्तम सिंह ने तुम्हें मेरे विषय में बताया था ना? ओह, तो वो बूढ़ा सच कह रहा था। हाँ, और सच जानकर भी तुमने सिंघाल की प्रेमिका पर बुरी नज़र डाली, तुम्हें इसकी सज़ा मिलेगी। फिर भिक्षु ने अपना हाथ कुछ इस तरह आगे बढ़ाए जैसे किशोरलाल का गला पकड़ना चाहता हो। नहीं। जूं धाड़ धड़ाम। राजकुमार नामक एक व्यक्ति अपनी कार में वहां से गुजर रहा था। ओह, एक्सीडेंट हुआ है। ये कार, वो कार के निकट पहुंचा। उफ, ये तो खत्म हो गया। ओह, ये क्या चीज़ है? हे भगवान, ये तो हीरे की है। आह, हीरो की गुड़िया। अगले ही पल उसके मन में लालच ने सिर उभारा और गुड़िया जेब में रखकर वो अपनी कार की ओर चल दिया। यहाँ से जल्दी निकल लेता हूँ। भीतर बैठने के लिए जैसे उसने दरवाज़ा खोला, फुस, ई। राजकुमार घबराकर पीछे हटा तो कोबरा भी कार से बाहर निकल आया। राजकुमार घबराकर भाग खड़ा हुआ। ये ये, ये कहाँ से आ गया? तभी धाड़, ओह, ब, ब, बचाओ, सांप, सांप। तो चोरी करके भाग रहा था, इसलिए ये सांप तेरा पीछा कर रहा है। तूने जो चीज़ चुराई है, क्या तुझे उस उसकी अपने प्राणों से भी अधिक आवश्यकता है? क, क, क्या कह रहे हो? क्या चुराया है मैंने? इसे बता दो नागराज। फुस। अगले ही पल कोबरा उछला और अब बोल, तूने चोरी की है या नहीं? हाँ, मुझे इस सांप से बचाओ, मैं वह गुड़िया वापस कर दूंगा। इसे छोड़ दो नागराज। ओह। फिर वो सांप ना जाने कहाँ गायब हो गया। अब मेरी बात ध्यान से सुनो। यहाँ निकट में उत्तम सिंह नाम का एक व्यक्ति रहता है। मैं तुझे उसका पूरा पता बता देता हूँ। तेरे पास जो गुड़िया है वो अब वो अभी जाकर उसे दे आ। ठीक है। राजकुमार उसी समय उत्तम सिंह के घर जा पहुंचा। ये गुड़िया संभालो। ओह, ये तुम्हारे पास कहाँ से आई? ये गुड़िया जिस व्यक्ति के पास थी वो कार एक्सीडेंट में मर गया है। गुड़िया मुझे मिली, मगर तुरंत ही मेरे साथ कुछ रहस्यमय घटनाएं घटी और फिर एक बौद्ध भिक्षु ने प्रकट होकर मुझे आदेश दिया कि मैं यह गुड़िया तुम्हारे पास पहुंचा दूं। गुड़िया उत्तम सिंह के हवाले करके राजकुमार वहां से चला गया। उत्तम सिंह भीतर आकर चारपाई पर बैठकर रोने लगा। आह, मेरी मुसीबत फिर वापस लौट आई है। शायद ये जीते जी मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी। अब तो इससे छुटकारा पाने का सिर्फ एक ही रास्ता रह गया है। गुड़िया उसने तकिए के नीचे रख दी और एक रस्सी उठा लाया। मौत ही मुझे इस मनहूस गुड़िया से मुक्ति दिला सकती है। अगली सुबह, ओह, कुछ ही देर में पी घर की तलाशी लेते हुए जैसे इंस्पेक्टर ने चारपाई पर रखा तकिया हटाया, अरे ये क्या है? इंस्पेक्टर तुरंत ही समझ गया कि वो कोई अमूल्य चीज़ है। उसने चुपके से गुड़िया अपनी जेब में रख ली। दोपहर को घर पहुंचकर इंस्पेक्टर विक्रम सिंह ने गुड़िया को अपनी जेब से निकाली। इतनी कीमती चीज़ उस बुढ़े के घर में कहाँ से आई होगी? ये तो लाखों का माल है। अगर इसे हिंदुस्तान से बाहर ले जाकर बेचा जाए तो वारे न्यारे हो जाएंगे। हांगकांग में इसकी अच्छी कीमत मिल सकती है। अगले ही दिन इंस्पेक्टर विक्रम ने नौकरी से छुट्टी ले ली और हांगकांग के लिए रवाना हो गया। उस रहस्यमय भिक्षु ने विक्रम सिंह के विमान को उड़ते देखा और मुस्कुरा पड़ा। मोरना ने अपनी वापसी की यात्रा आरंभ कर दी है। हांगकांग पहुंचकर विक्रम सिंह वहां के एक अपराधी चौक से मिला। मेरे पास हीरो की बनी एक गुड़िया है जिसे मैं बेचना चाहता हूँ। गुड़िया दिखाओ। गुड़िया देखकर वांग की आंखें फैल गई। ओह, बहुत शानदार चीज़ है। क्या कीमत चाहते हो? पाँच लाख अमेरिकन डॉलर। ये तो बहुत ज़्यादा है, मैं एक लाख दे सकता हूँ। तुमसे सौदा नहीं पटेगा। और विक्रम वहाँ विक्रम सिंह वहाँ से चल दिया। उसके बाहर जाते ही चांग ने टेलीफोन उठाकर किसी को आदेश दिया, एक हिंदुस्तानी अभी अभी मेरे घर से बाहर निकला है। उसके पास एक कीमती गुड़िया है, उसे उसे घेर कर गुड़िया छीन लो। Okay boss. विक्रम सिंह एक गली से गुजर रहा था कि ओह, वो गुड़िया निकालो। ओह, ये गुंडे चांग ने भेजे हैं। विक्रम सिंह खूब लड़ना जानता था। ढिसुम आ ताड़ आई याहू आ धाड़। विक्रम सिंह के विक्रम सिंह ने उन दोनों में से एक गुंडे को पकड़कर उठाया और उसे उसके साथियों पर उछाल दिया। धाड़। फिर उसने पलटकर भागना चाहा, लेकिन खचाक आ मर गया साला। कुछ देर के बाद वो गुड़िया चांग के हाथ में थी। <laughs> पाँच लाख डॉलर मांग रहा था साला। अगले दिन चांग ने वो गुड़िया प्राचीन कलाकृतियों के एक दलाल को दिखाई। वांचू, देखो क्या शानदार चीज़ लाया हूँ, इसे बिकवा दो। सचमुच शानदार है, लेकिन इसका ग्राहक आसानी से नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? इतनी महंगी चीज़ खरीदना हर किसी के बस का रोग नहीं है। मैं तुम्हारी ये गुड़िया बिकवा सकता हूँ, लेकिन इसके लिए हमें सिंक सिंकियांग सिकियांग जाना होगा। सिंकियांग? वो तो तिब्बत में है। हाँ, वहीं एक व्यापारी रहता है जो प्राचीन कलाकृतियों की मुँह मांगी कीमत देता है। अगर तुम कहो तो मैं यात्रा का प्रबंध करूं। अच्छी कीमत पाने के लालच में चांग सिंकियांग जाने के लिए राजी हो गया। हेलीकॉप्टर द्वारा वो सिंकियांग के लिए रवाना हुए। हेलीकॉप्टर का किराया मैं तुम्हारे कमीशन में से काट लूँगा वांग वांगचू।
ठीक है। लंबी यात्रा के बाद हेलीकॉप्टर तिब्बत के पहाड़ों के ऊपर पहुंचा। तिब्बत के ये पहाड़ सारी दुनिया में प्रसिद्ध हैं। हाँ, इन पहाड़ों से सैकड़ों रहस्यमय कहानियां जुड़ी हुई हैं। हम कब तक सिंकियांग पहुंच जाएंगे? तुम नहीं, वहां सिर्फ मैं पहुंचूंगा। लाओ वो गुड़िया मुझे दे दो। वांचू, क्या तुम पागल हो गए हो? गुड़िया निकालो वरना शूट कर दूंगा। अच्छा देता हूँ। फिर अचानक चांग ने उसके रिवॉल्वर पर हाथ डाल दिया। कमीने, ओह। दोनों ही पिस्तौल के लिए संघर्ष कर रहे थे। ओह, उफ, अचानक धाएं। पायलट के मरते ही हेलीकॉप्टर बेकाबू हो गया। ओह, आई। फिर वो एक ऊंचे पहाड़ की चोटी से जा टकराया। धड़ाम। हेलीकॉप्टर का मलबा से सिंघाल की गुफा के बाहर आकर गिरा था। चांग की जेब से वो गुड़िया भी निकलकर बाहर आ गिरी थी। तभी गुफा के मुहाने से वो भिक्षुक बाहर आया। ओह, मोरना लौट आई है। गुड़िया उठाकर वो गुफा के भीतर ले आया और उसे सिंचान की छाती और उसे सिंघाल की छाती में स्थापित कर दिया। मोरना वापस आ गई है सिंघाल, तेरा प्रेम अमर है। मोरना को तुमसे कोई अलग नहीं कर सकता। इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर लेना। तो चलिए कुछ एडवर्टाइजिंग को देख लेते हैं हम। manoj comics के तीन नए जाबाज सुपर हीरो, तूफान, अपराधियों का काल, मानवता का रक्षक, बेगुनाहों का मसीहा, भिक्षु डंक। मेरी नस नस में खून नहीं जहर दौड़ता है। तूफान, आज यही जहर मैं तेरी रगों में भर दूंगा। अनोखी इच्छा शक्ति के स्वामी जटायु का पहला प्रलयंकारी comics जटायु। इंद्र इस धरती से पापियों का नाश कर देगा। इंद्र का जलजला। एक सुपर बॉय और एक बाउंसर, दोनों कानून के दुश्मन, दोनों दौलत के लुटेरे, दोनों ही अद्भुत शक्तियों के मालिक। लेकिन वो भी था कुक कुर्कबान उत्कृष्ट दिमाग और बाला की फुर्ती का स्वामी। भड़ाक, आ हंसी, धमाल, मनोरंजन, thrill, एक्शन, सभी कुछ एक ही comics में, कुर्कबान और सुपर बॉय।